अयोध्या में रामलला के साथ भारत का स्वल लवट के आया है और संपूर्ण विश्व को त्रासदी से राहत देने वाला एक नया भारत खड़ा होके रहेगा इसका प्रतीक आज का कारिक्रम बन गया है ऐसे समय में आपके उत्सा का आपके आनंद का वरणन कोई नहीं कर सकता हम यहाँ पर अनुभव कर रहे पूर्ण देश में यही वाता वरण है छोटे छोटे मंदिर के सामने दूर दर्शन पर इस कारिक्रम को सुनने वाले हमारे समाज के करोडो बंदू वहाँ पहुच ना पाए ऐसे घरगर के हमारे नागरिक सज्जन माता भगिनी सब भावविव हो रहे सब में आनंद है सब में उत्सा है कि और ऐसे समय में जोश की बातों में थोड़ी सी होश की बात करने का काम मुझे ही दिया जाता है कि आज हमने सुना कि इस प्राण प्रतिष्ठा महुत्सों में प्रधारने के पूर्व प्रधान मंत्री जी ने कठोर्व रत रखा जितना कठोर्व रत रखने को कहा था उससे कई गुना अधिक कठोर्व रता चरण उन्होंने किया मेरे पुराना उनसे परिचय है मैं जानता हूँ वो तपस्वी है ही परंतु वो अकेले तब कर रहे हम क्या करेंगे आयोध्या में रामलला आये आयोध्या से बाहर क्यों गए थे रामायन में क्यों गए थे बाहर तो अयोध्या में कलह हुआ अयोध्या उस पुरी का नाम है जिसमें कोई द्वंद्व नहीं जिसमें कोई कलह नहीं जिसमें कोई दिविदा नहीं वो हुआ 14 वर्ष वर्वास में गए वो सब ठीक होने के बाद दुनिया के कलव को मिटा के वापिस आए आज रामलला वापस फिर से आए है 500 साल के बाद जिनके त्याग तपस्या प्रयासों से ये सोने का दिन आज हम देख रहे सुवर्ण दिवस देख रहे उनका स्मरण प्रान प्रतिष्ठा के संकल्प में हम लोगों ने कहा आपने सुना होगा स्मरण किया उनकी तपस्या को उनके त्याग को उनके परिश्रम को शतबार सहस्त्रबार कोटिबार नमन है रामलला के यहां इस युग में आज के दिन फिर वापस आने का इतिहास जो जो श्रवन करेगा वो राष्ट्र के लिए कर्मप्रवन होगा और उसके राष्ट्र का सब दुखदाइन्य हरन होगा ऐसे इस इतिहास का सामर्थ है परंतु उसमें हमारे लिए कर्तवयका आदेश भी है प्रधान मंत्री जी ने तब किया अब हमको भी तब करना है रामराज्या आने मला है वो कैसा था दैही का दैवी का भौतिक तापा रामराज नहीं कहुई बाप वापा सब नरकरही परस्पर प्रीती चलही स्वधर्म नि नरु अरु नारी चतुर सबगुनी सबगुंध्यंग्य पंडित सब ग्ज्यानी सब कुरतज्या नहीं कपट सैयानी है रामराज्य के सामाञ्य नागरीकों का जो वरनन है हम हमीं कि इस गवरों में भारत वर्षकी संताने है Şu कोटी कोटी कंठ उसका जैगान करने वाले हमारे हैं, हमको इस प्रकार के विवहार को रखने का तप आचरन करना पड़ेगा। हमको भी सारे कलह को विदाई देनी पड़ेगी। छोटे छोटे परस्पर मत रहते हैं, छोटे छोटे विवाद रहते हैं, उसको लेकर लड़ाई करने के आदा छोड़ेनी पड़ेगी, आखिर है क्या? ये बात बताई वो सामान्य नागरिक कैसे थे? निर्दंभ, प्रामाणिक्ता से आचरण करने वाले केवल बाते करने वा नहीं थे, काम करते थे, आचरण करते थे और अहंकार नहीं था, ऐसे वो थे और धर्मरत थे, याने क्या थे? इस पर कठिन बाशा में प्रवचन बहुत लंबा हो सकता है, लिकिन थोड़े में धर्म के जो चार मूल्य जिनकी चोखट पर धर्म है, ऐसा श्रीमत भागवत म उसका आज हमारे लिए युगानुकूल आचरण क्या है? तो सत्य कहता है कि सब घटों में राम है, ब्रह्म सत्य है, वही सर्वत्र है, तो हमको ये जान कर आपस में समन वैसे चलना होगा, क्योंकि हम चलते हैं, सब के लिए चलते हैं, सब हमारे हैं, इसलिए हम चल पाते है और इसलिए आपस में समन्वे रखकर व्यवार करना ये धर्म का पहला जो पहरे सत्य उसका अचरण है करुणा दूसरा कदम है उसका अचरण है सेवा और परोपकार सरकार की कई योजनाए गरिबों को रहत दे रही सब हो रहा है लेकिन हमारा भी करता है ये सब समाज बांदाओ हमारे अपने बंदु है तो जहां हमको दुख़ दिखता है पिड़ा दिखती है वहां हम दोड़ जाए सेवा करें दोनों हाथों से कमाएं अपने लिए न्यूनतम आवश्चक रखकर बाकी सारा वापस दें सेवा और परोपकार के माध्यम से ये करुणा का अर्थ आज है शुचिता पर चलना है यहने पवित्रता होनी चाहिए पवित्रता के लिए संयम चाहिए अपने को रोकना है, सब अपनी इच्छा है, सब अपने मत, सब अपनी बाते, ठीक होंगी ही ऐसा नहीं, और होगी तो भी अन्यों के भी मत है, अन्यों की भी इच्छा हैं, और इसलिए अपने आपको सह्यम में रखते हैं, तो सारी पृत्वी सब मानवों को जीवित रखेग गांदी जी कहते थे Earth is enough for everyone's need but it cannot satisfy everyone's greed तो लोबने करना, सायम में रहना और अनुशासन का पालन करना अपने जीवन में अनुशासित रहना अपने कुटुम्ब में अनुशासन रहना अपने समाज में अनुशासन रहना सामाजिक जीवन में नागरिक अनुशासन का पालन करना भगिनी निवेदिता कहती थी कि स्वतंत्र देश में नागरिक सम्वेदना रखना और नागरिक अनुशासन का पालन करना यही देशभक्ति का रूप है इससे जीवन में पवित्रता आती है और तपसका तो मूर्तिमान उदारन आपके सामने आज दिया गया व्यक्तिकत तपस तो हम करेंगे सामुहिक तपस क्या है संगच्छद्वम, सम्वदद्वम, सम्वो मनावसी जानता हम साथ चलेंगे, बोलेंगे आपस में, उसमें से एक सामतिका समध निकालेंगे एक कही भाषा बोलेंगे वो वाणी मन मचन कर्म समन्वित होगा और मिलके चलेंगे अपने देश को विश्वगुरु बनाएंगे ये तपस हम सब को करना है पास्सो वर्षों तक अनेक पीडियों ने लग कर परिश्रम करके प्राणों का बलिदान देके खून पसीना बहा कर आज ये आनंद का दिन सारे राष्ट्र को उपलब्द करा दिया उन सब के प्रति हमारे मन में कृतग्यका है मैं यह बैठता हूं तो मेरे मन में विचार आता है कि मुझे बिठाया मैंने क्या किया वो तो जो उन्होंने किया उसका प्रतिनी दी भी मुझे बनाया गया है उ उनी को अरपन करता हूं परंतु उनका ये व्रत हमको आगे लेके जाना है जिस धर्मस्थापना विश्व में करने के लिए राम का उतार हुआ था उस धर्मस्थापना को अनुकूल स्थिति अपने आचरण में अपने जेश में उत्पन करना यह अपना करतव्य बनता है राम प्रेणना देने के लिए साथ साथ इस कर्तव्य की याद दिला कर उसमें कृति प्रवण करने के लिए आए है उनका आधेश सर पर लेके हम यहां से जाए सब लोग तो यहां आने ही सके लेकिन वो सुन रहे हैं देख रहे हैं अभी इस इक्षन से इस व्रत का पालन हम तो मंदिर निर्मान पूरे होते होते विश्वगुरु भारत का निर्मान भी पूरा हो जाएगा इतनी क्षमता हम सब की है